आज की जो वीडियो है तुम्हें grammar से संबंदित है इसमें कुछ sentence दिये हो गया है और यहां पर question में दिया है fill in the blanks with the correct degree of the adjective given in the brackets दिये गये bracket में जो भी adjective दिया है आपको इसमें से correct degree का इस्तमाल करना है तो इसमें degree adjective में 3 degree होती है पॉस्टी degree, comparative degree, super lady degree तुम्हें degree का इस्तमाल करना है कि सेंटेंज में कौन सी degree लगेगी वो तुम्हें भरना है ठीक है बारी बारी से मैं sentence बोलूँगा और उसका तुम्हें तुरंत लिखना है तो पहला sentence दिया है he is the दैस इस्टुदेंट इन दा क्लास ब्रेकेट में बैड दिया है तो बताओ क्या भरोगी वर्ष्ट ठीक लिको वर्ष्ट थोड़ा बड़ा लिखना है स्पेलिंग ठीक है बड़ी गुड फिर सेकंड सेंटेज में दा गर्ल इज डैस दैन दब्वाय ब्रेकेट में दिया थिन क्या बढ़ा जाएगा थिनर ठीक है हाँ टी को थोड़ा बढ़ा करो टी सही बनाओ हाँ ठीक है फिर थर्ड पॉइंट में थ्वाइट साइड वो अब फिर लिखा है विच इस दा डैस पीक इन दा वर्ल्ड ब्रेकेट में दिया हाई तुम्हें इसमें क्या बनना है हाईयर हाईयर हाईयस्ट ध्यान से ठीक है हाईयस्ट भरो ठीक है फिर लिखा है फोर्थ पॉइंट में दा फ़र्स्ट एक्ससाइज एज डैस दैन दा सेकेंड ब्रेकेट में दिया है डिफिकल्ट क्या भरा जाएगा जाएगा ठीक है जगह नहीं है तो उपर थोड़ा लिख सकती हो डिफिकल्ट थोड़ा मिटार के सई करो साई से स्पेलिंग दिखे जगह उपर लिखो जगह नहीं है तो हाँ इस्पेलिंग ढंग से लिखने समझ में आया क्या लिखी हो मोर लिखो पहले जो तुमने लिखा था कि लिए इस्पेलिंग दिखनी चाहिए डिफिकल्ट उपर नीचे कर दो अगर जगह नहीं है तो इस्पेलिंग चोटी कर दिया तुमने फिर चलो ठीक है ध्यान अगना आपकी बार स्पेलिंग बढ़ी रगना तो तुमने ब्रेकट में मोर डिफिकल्ट बढ़ा है ठीक है और नेस्ट पॉइंट क्या है कोलकाता इस दा डैस सिटी आफ इंडिया तो बताओ इसमें क्या वर आजाएगा लार्जेस्ट ठीक है लार्जेस्ट बढ़ो टी साई से बनाओ दिखे साई से टीक कैसे बनता है ठीक है नेस्ट पॉइंट है दा सोफा इस डैस दैन दा बेड ब्रेकट में लाइट दिया है क्या भरेंगे लाइट ध्यान से दिया पर निक्या लिए तो यह इसलिए बोले ध्यान से लिखो अग्यां विए इस पैलिंग देखो कहा गल्बा कर रही हो लाइटर के स्पैलिंग लिखा गया है वैं ध्यान से देखती नहीं हो इस प्रेकट में कुछ और लाइट की स्पैलिंग है शैसे टी मनाओ ठीके, very good, फिर next क्या है, राम is as, das as his brother, bracket में दिया good, बताओ क्या बरा जाएगा, good, ठीक है, next है, मीना is not so, das as her friend, bracket में दिया tall, tall, क्या बरा जाएगा, tall, ठीके, tall लिगो, सही से, L नहीं दिख रहा है, छोटा-छोटा बना दियो, कित्ती बार बताएगे, तुमको spelling ठोड़ा बड़ा लिखो, लेंगे, तुम्हें समझ में नहीं आता है, ठीक है, फिर next point है, she is the, das girl in the school, bracket में दिया है, lucky, luckier, ध्यान से देखो, क्या है, ध्यान से पहले sentence पर ध्यान दो क्या है, बताओ क्या भरेंगे, लख्की का क्या होगा, लख्की, लख्की, ब्रेकर में देखो, क्या लिगा है, क्या बरा जाएगा, लख्की एष्ट, हाथ लिगो, लख्की एष्ट, मिटार के करो बड़ा, बार बार तुमको समझा रहे हैं, लेकिन तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है, इस पैलिंग बड़ी नहीं लिखने आ रहा तुमको, क्या फैदा जब तुम्हें समझ हुँना है, लेकिन लिखा रहे हैं, क्या फैदा है, नेक्स्ट पॉंट के है, नतिंग इज दर्स दैन ट्रूत, ब्रेकर में दिए है स्टेबल, बताव क्या होगा, ठीक लिखो, बाड़ी स्पेलिंग लिखना है, ठीक है एक बाद पढ़ के सुनाओ क्या लिखा तुम ने है यह दा वर्ष्ट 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 इस्टूरें इन दा क्लास ठीक है यह दा लिखा लिका यह ग्याए ग्या लिख अए हुआ पल डाझ बाट वर्ष्ट व भर्ष्ट वर्ष्ट वोर्ड इस्टूरेंज पर लिख द sola a । कोर्काता इस दा लार्जे सिटी इन सिटी ऑफ इंदिया अवास तेज क्यों नहीं करना आ रहा तुमें दा सोफा इज लाइटर दैन दा बैड राम इज है गुड है एज कहा है पड़ना भी नहीं आ रहा है राम इज एज गुड लिका है फिर से पड़ो सेंटेंस को राम इज एज गुड एज इज ब्रदर टीक है मीना इज नॉट सो तॉल एज हर फ्रेंड शी इज दा लग्कियस्ट गर्ल इंदा स्कूल नथिं इज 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